Hello friends, welcome to my channel IGNOU assignment Guru. ये जो हमारा सेकंड पार्ट होने वाला है Q&A वीडियो का। अगर आपको कोई भी कोई और डाउट होगा जो कि आप पूछना चाहते हैं हमसे, तो आप जो है इस वीडियो के नीचे हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप जो है हैशटैग आस्क Assignment गुरुजी के नाम से जो है हैशटैग यूज करके हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं जो आपको आगे आने वाली वीडियोस में भी उनके आंसर करने वाला हूँ। बट आज की इस वीडियो में हम जो है तीन मेन क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। तो जो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि जनवरी 2020 सेशन वाले स्टूडेंट्स को Exam जो है कब देने हैं। काफी ज्यादा क्वेरीज इस चीज के बारे में आई हुई है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका प्रोग्राम कौन सा होने वाला है, बिकॉज काफी सारे प्रोग्राम IGNOU में ऐसे हैं जो सेमेस्टर बेस्ड होते हैं, जो सिक्स मंथ्स के होते हैं, एंड काफी सारे प्रोग्राम ऐसे हैं जो एनुअल बेस्ड होते हैं, यानी कि पूरे साल के होते हैं, जैसे कि बी ए, बी कॉम जी, ये सब के सब जो है आपके ईयर वाइज प्रोग्राम्स है, एंड बी सी एम सी वगैरह जो है आपके सिक्स सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम्स है। सो अगर आपका प्रोग्राम सेमेस्टर वाइज है, जैसे कि बी सी एम सी हो गया, सो उसके Exam जो है आपके जुलाई में होने वाले हैं। यानी कि मान लीजिए वो सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है, अगर आपने जनवरी 2020 में एडमिशन लिया है, सो आपको जो है उसका Exam जून में देना होगा। अगर आपके एनुअल बेस्ड प्रोग्राम है, जैसे कि आपका मास्टर डिग्री के होगा या फिर बैचलर डिग्री के अभी जो चल रहे हैं, वो सारे के सारे जो आपके ईयर बेस्ड प्रोग्राम्स है, एनुअल बेस्ड प्रोग्राम्स है, सो उसके लिए आपको Exam जो है अपने दिसंबर 2020 में देने हैं। सो आपको जो है बस सिंपली ये चेक करना होगा कि आपने जो से प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया है वो प्रोग्राम ईयर वाइज है, एनुअल मोड है, या फिर आपको जो है सेमेस्टर वाइज है। अगर आपका एनुअल, एनुअल वाइज है, यानी कि आपका एक साल में एक बार ही Exam होता है, सो उसके लिए जो आपको पूरा एक साल वेट करना होगा। यानी कि आपने जनवरी में लिया, आपका एनुअल बेस्ड प्रोग्राम है, सो आपके Exam जो है जनवरी 2020 वालों के दिसंबर में होंगे। अगर आपका सेमेस्टर बेस्ड कोई सा प्रोग्राम है, जैसे कि बीसीए वगैरह हो गया, सो उसके Exam जो है आपके जुलाई 2020 में होंगे। सिंपल सा ये क्वेश्चन था, बहुत सारे स्टूडेंट ने क्वेरी पूछी, सो इसका आंसर है आपको अब मिल गया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको जो है Assignment कितने Pages में लिखना होता है। सबसे पहली बात तो ये चीज बहुत गलत है कि आपको जो है Pages गिनने होंगे एक Assignment लिखने के लिए। आपको जो है जब भी आप Assignment बनाएंगे तो आपके जो है क्वेश्चन के ऊपर ही लिखा होगा कि आपको जो है क्वेश्चन कितने वर्ड्स में लिखना है। ये डिपेंड करता है आपकी राइटिंग पे कि आप जो है एक लाइन में कितने वर्ड्स लिखते हैं, आप जो है उसके हिसाब से अपना कैलकुलेट कर सकते हैं। कोई भी एक्यूरेट वर्ड नहीं होता कि आपको जो है 500 लिखना होता है, आप जो है 500 से ऊपर नीचे भी जा सकते हैं। मान लीजिए आपका क्वेश्चन है जिसमें लिखा है कि आपको 500 वर्ड लिखना है, तो आप एग्जैक्ट मत काउंट कीजिए, आप जो थोड़ा ऊपर नीचे भी जा सकते हैं, बट आपको जो है 500 तक वर्ड्स में ही उसको आंसर लिखना होता है। सो आपको जो है क्वेश्चन के ऊपर ही लिखा होगा कि आपको जो है कितने वर्ड्स लिखना है। 500 वाला मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, ये जो है हर Assignment के लिए नहीं होता। सो आपको जो है देखना पड़ता है कि आपको क्वेश्चन कितने मार्क्स का है एंड आपको जो है ऊपर कितनी ज्यादा वर्ड लिमिट दी गई है। सो उसी के डिपेंड, उसी को जो है आपको ध्यान में रख के जो है अपना Assignment लिखना होता है। ऐसा नहीं है कि आप जितने ज्यादा Pages Assignment लिखेंगे आपको जो है उतने ज्यादा मार्क्स मिलेंगे। सो अगर आप ये सोच रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है। सो मेक श्योर आप जो है वर्ड लिमिट का जरूर ध्यान रखिएगा एंड ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको जो है बहुत ज्यादा Pages आप अगर Assignment में लिखेंगे सो आपको जो है उतने ज्यादा मार्क्स मिलेंगे। एंड साथ ही काफी सारे स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे थे कि Assignment के लिए जो है आपको कौन से शीट्स का यूज करना होता है, क्योंकि आपको पता होगा लॉकडाउन चल रहा है अभी के लिए। ये वीडियो जो है मैं लॉकडाउन के बीच में बना रहा हूँ, सो अभी आपको पता होगा लॉकडाउन अभी चल रहा है, सो आपको जो है अभी ए फोर साइज शीट नहीं मिलने वाली है। तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपके पास जो सी भी शीट है आप जो है उस पर अपना Assignment बना के IGNOU को सेंड कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन Assignment सेंड करना चाहते हैं सो अभी वो भी चल रहा है, सो आप जो है ऑनलाइन भी अपना Assignment सेंड कर सकते हैं।
सो, उसके बाद देखिए आपका जो थर्ड क्वेश्चन था वो ये था कि जून 2020 के Exam होंगे या फिर नहीं होंगे। आपको बता दो अभी लॉकडाउन चल रहा है तो काफी ज़्यादा स्टूडेंट्स के मन में क्वेरी चल रही है कि आपके Exam जो है जून में लगता नहीं है कि लॉकडाउन जो है मई में खत्म हो जाएगा। अगर खत्म भी होगा तो काफी ज्यादा जो है इस पर रिस्ट्रिक्शन लगेंगे क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग से कोविड नाइन्टीन जो है बहुत ज्यादा फैलता है। सो सिंपल सी बात है, अगर कोई भी अपडेट आएगा IGNOU का जून Exam से रिलेटेड, अभी तक जो है कोई भी अपडेट IGNOU ने ऐसा नहीं दिया है Exam से रिलेटेड। अगर कोई भी अपडेट आएगा सो आप जो है IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक कर लेंगे, आपको जो है वहीं पे मिल जाएगा। सो अभी के लिए इसका कोई भी अपडेट नहीं है कि Exam पोस्टपोन होंगे नहीं होंगे, या फिर ऑनलाइन Exam के लिए काफी सारे स्टूडेंट बोल रहे थे, तो उसके लिए जो है अभी IGNOU का कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। अगर Exam पोस्टपोन होंगे तो IGNOU जो है आपको आपके मोबाइल नंबर में मैसेज करके या फिर IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पर उसका जो है नोटिफिकेशन डाल देगा। वैसे चांसेस बहुत ज़्यादा है कि आपके जो Exam पोस्टपोन ही होंगे, ऑनलाइन Exam का इतना ज़्यादा है क्योंकि इतना ज़्यादा ऑनलाइन Exam कर नहीं पाएंगे, हर किसी के पास कंप्यूटर या फिर इंटरनेट नहीं अवेलेबल रहता है। तो सिंपल सी बात है, अगर Exam पोस्टपोन होंगे तो आपको जो है IGNOU खुद इन्फॉर्म करेगा, आपको जो है किसी और वेबसाइट पे या फिर किसी और आर्टिकल को पढ़ के या कोई और न्यूज़ पढ़ के जो है उस पर यकीन नहीं करना है। तो अभी के लिए जो है IGNOU ने या फिर यूजीसी ने कोई भी जो है इस बात पे कंफर्मेशन नहीं दिया है कि आपके Exam ऑनलाइन होंगे या फिर आपके Exam सितंबर में होंगे। अभी उस पर बात चल रही है एंड उसके लिए जो है यूजीसी बहुत जल्दी आपको अपडेट देगा, साथ ही IGNOU भी जो है आपको बहुत जल्दी अपडेट दे देगा कि आपके Exam जून में होंगे या फिर नहीं होंगे। इसके लिए कोई भी अभी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन IGNOU का नहीं आया है। सो अभी के लिए अगर आप कोई भी न्यूज़ पढ़ते हैं सो आप जो इस पर बिलीव मत कीजिएगा। सो अभी जो है वेट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस यही है कि आपके जो Exam पोस्टपोन हो जाएंगे। सो इसका अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, आपको दोबारा बता देता हूं मैं। अगर आप सोच रहे हैं कि मैंने सिर्फ आपको एक अपने हिसाब से बताया अपने कि आपके Exam ज़्यादा से ज़्यादा पोस्टपोन नहीं हो सकते और कुछ होने वाला नहीं है। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट बोल रहे थे कि आपको बिना Exam देने भी नहीं पड़ेंगे, ऐसा नहीं होगा, आपको Exam तो जरूर देने पड़ेंगे, बट Exam ज़्यादा से ज़्यादा पोस्टपोन हो सकता है कोविड नाइन्टीन के चलते। लॉकडाउन आपको पता होगा कि अभी के लिए जो चल रहा है। सो, आप जो है मेक श्योर IGNOU की वेबसाइट रेगुलरली चेक करते रहिएगा, वहाँ पे जो है आपको इसके बारे में भी अपडेट देखने को बहुत जल्दी मिल जाएगा।